नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, आज की खबर देखने से पहले मैं आप सभी से एक सवाल करना चाहता हूं कि क्या इस देश में गरीब होना या गरीब परिवार में पैदा होना अपने आप में कोई पाप है या कोई जुर्म है? और अगर यदि आपको लगता है कि यह पाप नहीं है, जुर्म नहीं है, यह तो प्राकृतिक है, तो इस खबर को आप जरूर देखिए। दोस्तों, आपको बता दूं कि सन 2011 में राज्य सरकार ने नए शिक्षकों की भर्ती पर रोक लगाई थी। हालांकि 2014 में इस रोक को नए सरकार द्वारा हटा दिया गया था। अब सवाल ये उठता है कि 2014 से लेकर अभी तक लगभग 4 से 5 वर्ष बीत गए, लेकिन 4 से 5 वर्ष बीतने के बाद भी नए शिक्षकों की भर्ती अभी तक प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। हम पूरे राज्य की तो एक जगह है, लेकिन अगर हम सिर्फ एक nagpur जिला परिषद की बात करें तो सिर्फ nagpur जिला परिषद में सूत्र बताते हैं कि लगभग 800 शिक्षकों के पद हैं वो रिक्त हैं, यानी कि 800 नए शिक्षक की भर्ती की जा सकती है लगभग, लेकिन यह पद अभी तक रिक्त है। और रिक्त क्यों है, इस पे एक बड़ा सवाल उत्पन्न होता है। दोस्तों, ये आप भी जानते हैं कि जिला परिषद में पढ़ने वाले बच्चे किस परिवार से वो बिलोंग करते हैं। वो एक गरीब और एक सामान्य परिवार से बिलोंग करते हैं। ज़्यादातर किसान परिवार के बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं, मजदूर के बच्चे वहाँ पढ़ते हैं। तो क्या गरीब परिवार के वहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं इसीलिए सरकार नए शिक्षकों की भर्ती करना अनिवार्य नहीं समझ रही है? दोस्तों, आपको बता दूं, ये सब कुछ होने के बाद में सरकार की तरफ से एक नया फैसला आया कि जो टीचर्स रिटायर हो चुके हैं उन्हें जिला परिषद में वापस भेजा जाए और वापस वो बच्चों को पढ़ाएंगे। यानी कि जो टीचर 30 साल पहले पढ़ाते थे, यानी कि जो बच्चे पढ़ने आ रहे हैं उनके पिताजी को हो सकता है कि वो टीचर ने पढ़ाए होंगे, वही टीचर अब आ रहे हैं पढ़ाने के लिए। 30 साल में हम कितने आधुनिक हो गए, हम कितने बदल गए, हम कितने आधुनिकता की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, यह आप अच्छी तरह समझते हैं। लेकिन जब हम आधुनिक होते जा रहे हैं तो क्या हमारे शिक्षा, शिक्षा जो व्यवस्था है, एजुकेशन सिस्टम है, क्या वो आधुनिक नहीं हुई होगी? तो क्या अभी जो डीएड बीएड किए हुए नए लड़के हैं, नए बेरोजगार व्यक्ति हैं, क्या उन्हें इस, इस काम पे नहीं लगाना चाहिए ताकि एक रोजगार भी पैदा हो जाता है और नए तरीके से बच्चों को पढ़ाने का मौका मिलता है? दोस्तों, सरकार किसी की भी हो, किसी कोई अधिकार नहीं है कि किसी गरीब मजदूर किसान के बच्चों को सिर्फ इसलिए उसको शिक्षा प्रणाली से या फिर आधुनिक शिक्षा से वंचित रह सके क्योंकि एक वो गरीब परिवार में पैदा हुआ। ये किसी भी सरकार को हक नहीं है। खैर, सुनील केदार जो पूर्व मंत्री रह चुके हैं महाराष्ट्र कैबिनेट के और अभी सावनेर के विधायक हैं, वो क्या कहते हैं वो सुनते हैं। nagpur जिला परिषद में शिक्षकों की भर्ती को लेकर के एक बड़ा विषय माना जा रहा है कि, अ, लगभग 800 से 900 पद रिक्त है या पुराने शिक्षक को भर्ती करने वाले हैं, तो नए शिक्षक को चांस दिया जाएगा या नहीं?
नहीं, नहीं, बड़ा शोकांतिका, ये सरकार समझने को खाली नहीं है। जिस किसी ने ये जो निकाला है कि रिटायर्ड टीचर्स को दो, वो प्रक्रिया में जितने लोग हैं, मंत्री से लेके लेके नीचे तक जो भी उनका स्टाफ ऑफिसर्स हो, वो सबके बच्चे पहले जिला परिषद स्कूल में पढ़ने भेजो। हमारा यही कहना है कि ये बड़ा, बहुत बड़ा सेंसिटिव सब्जेक्ट है। तुम जब शिक्षक दोगे तब शिक्षक दोगे, आप 20 और 30 साल पुराने शिक्षक दोगे तो उस टाइम उन्होंने जो पढ़ाई की थी, हमें नए जनरेशन को 30 साल पुराने पढ़ाई थोड़ी पढ़ाने की, उनको तो नए पढ़ाने की है। हमारा इतना ही कहना है कि हर जिला परिषद को उस जिला परिषद स्कूल में जो ग्राम शिक्षण समिति है उसको कॉन्टिजेंसी फंड दो, उस, उस गा-, गांव में जो नए बच्चे जो डी एड बी एड है उसको वहाँ पे एक मानधन के ऊपर उसको टेम्प्रेरी वहाँ पे स्कूल पढ़ाने दो। गवर्नमेंट जब अपनी पूरी प्रक्रिया पूरी कर लेंगी तब नया शिक्षक आ जाएगा, पर तब तक वो बच्चों का नुकसान होने दो।
जो मानधन पर रखने की बात हुई थी, मानधन ठीक है, लेकिन किस फंड से मानधन दिया जाएगा ये क्लियर।
मानधन जिला परिषद पहले अपने सेस फंड से देती थी, पर अभी वहाँ पे क्वांटम बहुत ज़्यादा हो गया है, जिला परिषद के पास उतना सेस फंड नहीं है, इसलिए जिला परिषद ने वहाँ का जिलाधिकारी जो है उसके अंदर में जो उसकी माइनिंग कमेटी का खुद चेयरमैन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नोटिफिकेशन के हिसाब से, उसमें से उसे देना चाहिए। हमने जिलाधिकारी को ये बताया कि 200 करोड़ रुपए तुम ये जी ट्वेंटी पे खर्च कर सकते हैं, तो गरीब बच्चों के एजुकेशन के लिए जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट के तहत है, राइट टू एजुकेशन एक्ट है, उसके तहत 5 करोड़ रुपए आप दे। दुर्भाग्य अभी भी nagpur जिला परिषद का जिला, nagpur जिले का जिलाधिकारी इस चीज़ को महत्व समझ नहीं सकता और गरीबों की आवाज़ सुनता नहीं।
हमारे साथ थे पूर्व मंत्री सुनील केदार जी, जो बेबाक तरीके से बातचीत किए, अ, डायरेक्ट विधानसभा मुंबई से। आप देखते रहें INBCN NEWS, वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह। दोस्तों, एक रिपोर्ट की माने तो हर 30 बच्चे पे एक शिक्षक का होना अनिवार्य होता है और अगर इसी रिपोर्ट की तरफ देखें तो राज्य में लगभग साढ़े अठारह हजार नए शिक्षकों की ज़रूरत है, नए शिक्षकों की भर्ती करने की ज़रूरत है। खैर, आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।